हाई अब्रिवन स्वागत है आपका मेरे किच्छन में आज हम बनाएंगे एकदम चट्टा के दार चटनिया चाट के लिए जो सर्फ कुछ तरीके से तयार की जाती एकदम कम सामगरी से स्वादिश्ट और मज़ेदार चटनी इसे अब हम पीस लेंगे एक बार करने के बाद हम यहां पर थोड़ा सा पानी डाल के इसकी पेस्ट बना लेंगे अब देख सकते हैं बिल्कुल कम इंग्रीडियन से बनने वाली यह चटनी में एक से दो घंटे के लिए भिगो दीजिए अगर आपको जल्दी है तो एकदम गरम पानी में पांच मीट के लिए भिगो दीजिए यह तैयार हो जाएगी डेड़ घंटे के बाद हमें इसको इस तरीके से एकदम मैश कर लेना है क्योंकि इमली भीगने के बाद कड़ाई को हम गैस पर रख देंगे मीडियम अज पर आप हम डालेंगे आधिटीश्फून लालमेश पावडर अधिटीश्पून पूना जीरा पावडर आधिश्चीँपून धनिया पावडर 14 टीसपून काला नमक,नमक स्वध नुषा और 14 सौन है प्र फिर अधरक पा अब हम इसे अच्छी से मिक्स कर लेंगे और मीडियम आज पर इसे पकाएंगे हमें इस चटनी को दो उबाले आने तक पकाना है हमें बस मीडियम कंसिस्टेंसी की चटनी चाहिए अगर आपको एकदम थिक चटनी पसंद है तो आपको इसे 15 मिट तक उबालना होगा अब हम ड हमारी चटनी बनके तयार है हमें यह कंसिस्टेंसी चाहिए तो इसे हम एक बोल में या जार में निकाल देंगे इसे ठंडा करने के बाद आप फ्रिज में 15 दिन तक स्टोर कर सकते हैं यह दोनों चटनी या किसी भी चाट का स्वाद 10 गुना बढ़ा देगी उमीद करती हू तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना मिलते हैं अगली रेसिपी में